लो फ्रेंड्स नीटो क्रेशन चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज हम हंस बनाना सीखेंगे जिसके लिए हमने दो कलर में उन लिया है वाइट और रेड और दस नमबर की कुरोशी है और सिलाई के लिए यह सुई और इसमें थोड़ा सा रूई लगेगा तो और कैची तो फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और सेयर करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए सुरू कर करते हैं देखिए सबसे पहले हम चेन बनाएंगे यहां हम 28 चेन बनाएंगे एक बन गए दो तीन चार पाट छे साथ आठ नौ दस इगारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्निस बीस 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28 चेन बनाएंगे इसके बाद एक, दो, तीन, चार, चार चेन छोड़ देंगे और पाचवा चेन में हम एक डबल कुरोसिया बनाएंगे इसी तरीके से हम सभी चेन में एक एक डबल कुरोसिया बना लेंगे देखे, पूरा यहां तक हम सभी चेन में एक एक टाइम डबल कुरोसिया बना लेंगे देखे हमने टोटल 24 डबल कुरोसिया बना लेंगे आप देखे इस सैट से एक चेन बना लेंगे और दूसरी सैट आ जाएंगे और यहां पर हम देखे, एक दो और तीन टाइम हम स्लिप स्टिच बनाएंगे देखे, एक दो तीन तीन डबल कुरोसिया को हम स्लिप कर देंगे इसके बाद यहां पर हम तीन चेन बनाएंगे और फिर सभी चेन में हम एक डबल कुरोसिया बना लेंगे इस तरीके से हम सभी चेन में एक डबल कुरोसिया बना लेंगे यहां तक देखे हमने इन सभी में एक डबल कुरोसिया बना लेंगे सभी डबल कुरोसिया के ऊपर एक डबल कुरोसिया बना लेंगे अब इस चेन में हम यहां पर दस टैम डबल कुरोसिया बनाएंगे एक, दू, टीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, और एक, दस, यहाँ पे हम दस डबल कुरोसिया बनाएंगे, फिर इस डबल कुरोसिया के उपर में एक डबल कुरोसिया बनाएंगे, और फिर से अब हम इन सभी डबल कुरोसिया के उपर एक, एक डबल कुरोसिया बना लेंगे, यहाँ तक, यहाँ से हम एक, दो, तीन, तीन डबल कुरोसिया छोड़ देंगे और यहां तक हम सभी के ऊपर एक डबल कुरोसिया बना लेंगे देखे फिर हमने पूरी लाइन यहां तक कम्प्लीट कर लिया है और इधर से तीन डबल कुरोसिया छोड़ दिये 1, 2, 3, 3 double crochet छोड़ के फिर हम यहां से दूसरी line वापस बनाएंगे दूसरी side आ जाएंगे और यहां पर हमने 3 double crochet छोड़ दिया है और फिर अब हम यहां 3 slip stitch बनाएंगे 1, 2, 3, 3 slip stitch बनाएंगे और यहां फिर से हम 3 chain बनाएंगे और इन सभी के ऊपर एक एक डबल क्रोसिया बनाएंगे इस तरीके से हम इन सभी के ऊपर एक एक टाइम डबल क्रोसिया बनाते जाएंगे यहां तक चारो तरफ यहां से पूरा यहां तक बना लेंगे यहां फिर से हम एक दो तीन छोड़ देंगे तीन डबल कुरोसिया छोड़ देंगे और यहां तक हम पूरा लाइन यहां तक कम्पलीट कर लेंगे यहां देखे फ्रेंड हमने यहां से पूरा चारो तरफ यहां तक लाइन कम्पलीट कर लिया है और यहां हमने फिर से एक, दो, तीन, तीन डबल कुरोसिया छोड़ दिये हैं इसी तरीके से हम हर लाइन में तीन, तीन डबल कुरोसिया छोड़ देंगे इस सैट भी और तीन इधर भी इसी तरीके से हम एक, दो, तीन, तीसरा लाइन बन गया चार पाँच दो लाइन और बनाएंगे देखिए ऐसे इस साइट से आएंगे फिर यहाँ से 10 टाइम सिलिपे स्टि agu सभी डबल कुरोसिया के उपर एक डबल कुरोसिया बना लेंगे इन सभी के उपर एक डबल कुरोसिया बना लेंगे यहां तक चारो तरफ यहां तक और यहां हम फिर से एक दो तीन तीन डबल कुरोसिया छोड़ देंगे यहीं तक बनाएंगे और फिर यहां से हम फिर दूसर लाइन में वापस जाएंगे तो यहां पे हम तीन सिली पे स्टीच बनाएंगे उसके बाद फिर से एक लाइन बना लेंगे देखिए एक दो तीन इच्वथा लाइन बन रहा है एक बार यहां से आएगा फिर इधर से आके यहां पे राउंड कम्प्लीट हो जाएगा इतना हम बना लेंगे देखिए फेंड हमने पूरा लाइन कम्प्लीट कर ली है यह देखिए यहां दोनों साइड में देखिए एक दो तीन चार पांच पांच इधर और यहां से ही गिनेंगे हम एक दो तीन चार पांच पांच इधर एक दो तीन चार एक दो तीन चार और बीच में इतना बना के हमने कम्प्लेट कर लिया अब इसे कट कर देंगे इसे कट कर देंगे और अब हम हंस का मुख बनाएंगे इसके लिए हम पहले दो चेन बना लेंगे एक दो दो चेन बनाएंगे दो चेन बनाने के बाद नीचे वाले चेन में हम चार टाइम सिंगल क्रोसिय बनाएंगे एक दो त्रीन और एक चार चार सिंगल क्रोसिय बनाएंगे और इसे इस वाले चेन के साथ इसे सिलिप कर देंगे फिर एक चेन बनाएंगे और फिर चार सिंगल क्रोसिय बनाएंगे एक एक सभी के ऊपर एक एक सिंगल क्रोसिय बना लेंगे और चार चार सिंगल क्रोसिय बनाएंगे फिर यहां हम इसे सिलिप कर देंगे फिर से एक चेन बनाएंगे और फिर सभी के ऊपर हम दो-दो सिंगल क्रोसिय बनाएंगे सभी चेन में दो टैम सिंगल क्रोसिय बनाएंगे एक यहां पर बनाएंगे और सभी चेन में हम दो-दो टैम सिंगल क्रोसिय बनाएंगे देखिए सेम चेन में दो बार एक, दू, फिर सी एगला चेन में दू, फिर यहां स्लिप कर देंगे, इसी तरीके से फिर एक चेन बनाएंगे और फिर यहां एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, इन सभी में फिर हम एक एक टाइम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, 3, 4, 5, 6, 7, 8, और एक 9, और एक यहाँ पे चेन है, अब हम इसे इस चेन के साथ स्लिप कर देंगे और एक चेन बनाएंगे और फिर इन सभी के ऊपर हम एक एक डबल कुर्सिया बना लेंगे एक, दो, तेन, चार, पाँच, छे, साथ, और एक आठ और यहाँ फिर से हम इसे स्लिप कर देंगे और अब हम इस धागे को भी कट कर देंगे देखिए यहाँ से हम फिर से दूसरे हुआइट वाला कलर लगाएंगे यहाँ पर फिर हम यहाँ एक चेन बनाएंगे और फिर सभी में एक डबल कुर्सिया बनाते जाएंगे कि अप पुआएंगे कि अप डबल को यहाँ पिर प्रवचे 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 शेज बनाएंगे पूरा लाइन कम्प्लेट करने के बाद फिर यहां पर सिलिप कर देंगे और फिर यहां हम एक चेन बनाएंगे और फिर यहां से हम सभी में एक डबल क्रोश यह बनाएंगे पूरा लाइन कम्प्लेट होने के बाद फिर हम यहां से सिलिप कर देंगे फिर एक चेन बनाएंगे और इसी तरीके से सभी डबल क्रोश सिंगल क्रोश यह के उपर एक एक सिंगल क्रोश यह बनाते जाएंगे इस तरीके से हम टोटल सुलह लाइन बना लेंगे सुलह लाइन सिंगल क्रोश यह बना लेंगे टोटल सुलह लाइन बना लिया है यह देखिए यहां से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नहों दस गारा बारा तेरह चोड़ा पंद्रह सुलह लाइन बन गए अब हम इसमें विरुवा लगाएंगे यह देखिए इस तरीके से इसके अंदर हम रूई को यहां तक लगा देंगे फिर से हाँ हम देखिए दो का एक करेंगे दो सिंगल क्रोशिया को एक साथ बनाएंगे बनाएंगे दो का एक करते हुए हम इसे टोटल बंद कर देंगे देखिए अब हम इसे इसमें देखिए यहां पर हम जहां हमने एक चेन में दस डबल कुर्सिया बनाएंगे इसी चेन में हम इसे सिलाइ कर देंगे देखिए इस तरीके से अंदर लेंगे और इसे हम इहां पर सिल देंगे इसे लेके से तरीके से पीछे में गाट लगा के इसे कट कर देंगे देखे फ्रेंड हमने पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है आप भी इसे बना लें थोड़ा ऐसे करके इसको ऐसे बना देंगे इसके बाद देखे पूरा कंप्लीट हो गया है आप भी अपने घर को सजाने के लिए इसे बना सकते है तो फ्रेंड आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और सेर करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे थैंक यू दिस है नोट झूम करें पर क्यान आपको मेरे खीछ। झाल करेंगे तुम क्यादरिकेशन ुभ आपको मेरे लिए बाता है तुम क्थम क्या है